देखिए ये छोटे छोटे पीसेस हैं दो, उसमें हम एक पर्स बनाएंगे। ये बॉर्डर का यूज़ करेंगे। उसके लिए मैं पहले पेपर कैनवास जोड़ती हूँ। देखिए ऐसे हमने कुछ पीसेस कटिंग किए हैं। ये चार इंच बाय दस इंच का एक पीस हमने कटिंग किया और ये पेपर कैनवास प्रेस करके हमने अटैच किया है। इसके पीछे हम रबर शीट जोड़ेंगे और ये दो इंच बाय दस इंच की एक पट्टी, ये बॉर्डर की साइड है, ये इसमें से हमने दो इंच की पट्टी कटिंग की है और ये एक छोटी सी पट्टी बची है, ये बॉर्डर। तो ये बैक साइड प्लेन है six inch by ten inches की। अगर इसके साथ यहाँ ऊपर का थ्रेड मैं चेंज करूँगी तो इसके साथ यहाँ जोड़ दूँगी ऐसे एक छोटी सी पट्टी बैक साइड में, बहुत सुंदर दिखेगी। देखिए ऐसे हमने इसके पीछे रबर शीट अटैच की है, चारों साइड से सिलाई की है ऐसे ऐसे ये तीनों पीस हमने बनाए हैं।
पाँच इंच बाय दस इंच के दो अस्तर के पीसेस।
अस्तर के लिए हमने ये बैक का मटेरियल लिया है, यहाँ आप कॉटन का फैब्रिक भी ले सकते हैं। दस इंच की zipper ली और ये चार इंच बाय दस इंच का ये पीस है। दस इंच इसकी zipper, जिप की सीधी साइड फैब्रिक की सीधी साइड के ऊपर और इसके पीछे अस्तर की सीधी साइड। देखिए यहाँ सिलाई होने के बाद अस्तर अंदर की साइड में ऐसे करते हैं और यहाँ टॉप स्टिच, ऐसे हमने टॉप स्टिच किया। ये चार इंच का पीस था तो अस्तर हमें चार इंच का ही लगता है, लेकिन हमने ये दोनों पीस साथ में कटिंग किए, इसके लिए पाँच इंच का लिया। इसके बाद ये फैब्रिक की सीधी साइड, जिप की सीधी साइड के ऊपर और ये अस्तर की सीधी साइड जिप के बैक साइड में, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ हमने सिलाई की। अगर रबर शीट के ऊपर सिलाई नहीं आती है तो अस्तर की साइड में सिलाई कर सकते हैं। यह होने के बाद ये अस्तर नीचे रहेगा, सिलाई ऊपर रहेगी, ये ऐसे फोल्ड करेंगे ऐसे और यहाँ टॉप स्टिच। देखिए ऊपर की साइड में टॉप स्टिच होने के बाद ये अस्तर थोड़ा सा साइड में करते हैं ऐसे और यहाँ से रनर डालेंगे। देखिए रनर डालने के बाद यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे और एक्स्ट्रा अस्तर हम कट करके ये पीस हम बनाते हैं। ये पीस बनाने के बाद देखिए ऐसे हमने अस्तर जॉइन कर, करने के बाद ये एक्स्ट्रा अस्तर कटिंग किया। ये होने के बाद ये छः इंच बाय दस इंच का प्लेन फैब्रिक का पीस है, ये हम ऐसे देखेंगे।
ये अगर zipper जोड़ने के बाद थोड़ा सा बढ़ जाता है या तो कम हो जाता है तो ऐसा ही इसको हमें करना है छोटा बड़ा, लेकिन ये बराबर है, यह आप देख सकते हैं। अगर इसको हल्का सा ऐसा शेप देना है, कोई भी राउंड चीज़ ले सकते हैं। ये ऊपर zipper है, नीचे के साइड में ऐसे इसके ऊपर शेप देंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐसे ही रख सकते हैं या तो शेप दे सकते हैं। देखिए ऐसे हमने शेप दिया, इसके ऊपर हम कटिंग करेंगे। देखिए यहाँ हमने रेड कलर का थ्रेड यूज़ किया है, तो ये पट्टी हम यहाँ जोड़ेंगे। ये हमने पेपर कैनवास के साथ अटैच की है, यहाँ जोड़ेंगे। और इसके साथ हमने ऊपर की हम zipper जोड़ेंगे, जो रेड कलर का थ्रेड हमें यूज़ करना है।
यहाँ हम zipper जोड़ेंगे। ये 10 इंचेस की zipper है। ये स्ट्रिप हमने जॉइन की और यहाँ से एक इंच लिया है। जिप की सीधी साइड हम फैब्रिक की सीधी साइड के ऊपर रखेंगे और ये छः इंच बाय दस इंच का हमने अस्तर लिया। ये अस्तर की सीधी साइड है, जिप के बैक साइड में रखेंगे इसे और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे।
देखिए ऐसे हमने ये zipper जॉइन की। ये होने के बाद अस्तर अंदर की साइड में करते हैं। यहाँ टॉप स्टिच और ये अस्तर और फैब्रिक फैब्रिक हम साथ में यहाँ तक जोड़ेंगे। 2.5 इंच बाय 1.25 इंच के ये दो पीसेस हमने लिए, सवा इंच बाय ढाई इंच इसके यहाँ जोड़ेंगे और ऐसे यहाँ टॉप स्टिच। देखिए ऐसे हमने बनाया है और ये छः इंच बाय दस इंच का है। ऊपर से हमने दो इंच का मार्क किया, मार्किंग के ऊपर कट आ, कटिंग करेंगे। देखिए ऐसे कटिंग होने के बाद ऐसे रनर की साइड रहेगी और ये जो फैब्रिक एक्स्ट्रा है दोनों साइड में हम एक जैसा छोड़ेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ और यहाँ, या तो सेंटर का मार्क कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ हम सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे जोड़ने के बाद ये जो यहाँ से एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है वो हम ऐसे कट करते हैं दोनों साइड से। और ये होने के बाद हम सिलाई नीचे करेंगे और यहाँ टॉप स्टिच और ऐसा ही ये दूसरा पीस यहाँ जोड़ेंगे ऊपर की साइड में और टॉप स्टिच। देखिए zipper जोड़ने के बाद एक सेम साइज़ का अस्तर सिक्स इंच बाय दस इंच का, ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा है, बाद में हम कटिंग करेंगे। सिलाई होने के बाद चारों साइड से हम सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे हमने चारों साइड से सिलाई की। ये पीस हमने ऐसे रखा और ये दूसरी साइड zipper की इसके ऊपर और ये पीस हम यहाँ रखेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। देखिए यहाँ सिलाई होने के बाद ये फैब्रिक और अस्तर हम साथ में ऐसे रखेंगे और यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे और यहाँ टॉप स्टिच ये करने के बाद ये जो शेप है वैसा ये अस्तर का पीस हम कट करते हैं। देखिए ये पीस हमने इसे जॉइन किया, इसके बाद ये फ्रंट साइड है तो ये रनर हम यहाँ से डालेंगे। रनर डालने के बाद ये इसे यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे और इसके ऊपर हम पाइपिंग करेंगे। देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने कटिंग किया सिलाई होने के बाद ये पाइपिंग हम लेंगे, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड और ये यहाँ से यहाँ तक करेंगे। जैसा हमने फोल्ड यहाँ किया है वैसा ही फोल्ड हम यहाँ करेंगे। देखिए ऐसे हमने पाइपिंग की। पाइपिंग होने के बाद हम यहाँ से सीधी साइड करेंगे। देखिए ऐसे सीधी साइड करने के बाद ये सुंदर सी ये पर्स तैयार हो गई। देखिए ये फ्रंट साइड में पॉकेट हमने एक बनाया है और अंदर की साइड में एक जिप का पॉकेट। पार्टी वेयर पर्स जैसी ये Bag आप यूज़ कर सकते हैं।